Good morning students of class second exercise 1.4 question number A वाला फ़र्स्ट वाला circle the greatest number in each set जो सेट दिया गया है, उसके अंदर आपको ग्रेटेस्ट ग्रेटेस्ट नंबर के अंदर सर्कल करना है। पहला वाला क्वेश्चन देखो, उसमें दिया गया है ट्वेंटी फोर और, और सेकेंड नंबर दे रखा है फोर्टी टू तो कौन सी संख्या इसमें बड़ी है? ग्रेटेस्ट ग्रेटर कौन सी है? तो फोर्टी टू ग्रेटर है। तो हम उसके ऊपर क्या कर देंगे? सर्कल कर देंगे। सेकेंड है फिफ्टी सिक्स और सिक्सटी फाइव दिया गया है। तो इसमें से कौन सी संख्या ग्रेटर है? फिफ्टी सिक्स है कि सिक्सटी फाइव? तो सिक्सटी फाइव ग्रेटर ग्रेटर है या बड़ी है तो उसके ऊपर हम सर्कल कर देंगे। थर्ड वाला क्वेश्चन एटी टू और दूसरी संख्या दे रखी है एटी वन तो कौन सी संख्या इसमें ग्रेटर है, कौन सी संख्या इसमें बड़ी है? तो एटी टू बड़ी है एटी वन से तो हम उसके ऊपर सर्कल कर देंगे एटी टू के ऊपर। फोर्थ वाला क्वेश्चन देखो सेवेंटी टू और सेवेंटी सिक्स दिया गया है तो कौन सी संख्या इन दोनों में से बड़ी है, कौन सी ग्रेटर है? तो सेवेंटी सिक्स तो हम सेवेंटी सिक्स को सर्कल कर देंगे, ओके। फिफ्थ वाला क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स और ट्वेंटी एट तो इसमें आपको कौन सी संख्या बड़ी लग रही है, कौन सी संख्या बड़ी है? तो ग्रेटर ग्रेटर कौन सी है? तो फिफ्टी सिक्स ग्रेटर है तो हम फिफ्टी सिक्स के ऊपर सर्कल कर देंगे। सिक्स्थ वाला क्वेश्चन है नाइन्टी एट और ट्वेंटी फोर तो कौन सी संख्या इसमें ग्रेटर है? तो नाइन्टी एट ग्रेटर है तो हम नाइन्टी एट के ऊपर सर्कल कर देंगे। आगे बी वाला क्वेश्चन देखो, circle the smaller number in each set. अब इसमें से जो सेट दिया गया है उसमें से आपको किसके ऊपर सर्कल करना है? स्मॉलर यानी छोटी संख्या के ऊपर आपको सर्कल करना है। पहला क्वेश्चन है एटीन और पहला क्वेश्चन पहले वाले क्वेश्चन में क्या दिया गया है? एटीन और एटी वन। तो इसमें कौन सी संख्या स्मॉलर है? एटीन स्मॉलर है तो हमने एटीन के ऊपर सर्कल कर दिया है। सेकंड क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी तो इसमें से कौन सी संख्या स्मॉलर है? तो ट्वेंटी ट्वेंटी के ऊपर सर्कल कर दो। थर्ड वाला है नाइन्टी और सेवेंटी तो इसमें कौन सी संख्या स्मॉलर है? तो सेवेंटी तो सेवेंटी के ऊपर सर्कल कर दो। फोर्थ वाला है फोर्टी फोर और फोर्टी तो इसमें आपको फोर्टी के ऊपर सर्कल कर दो। फिफ्थ वाला क्वेश्चन है फिफ्टी एंड फोर्टी तो इसमें किसके ऊपर कर दोगे सर्कल? फोर्टी के ऊपर सर्कल कर दोगे, क्योंकि स्मॉलर है फिफ्टी से छोटी संख्या है ये, ठीक है। सिक्स वाला क्वेश्चन देखो, उसमें दिया गया है नंबर क्या दिए गए हैं? सिक्सटी एंड ट्वेंटी तो कौन सी संख्या स्मॉलर है, कौन सी संख्या छोटी है? ट्वेंटी तो हम इसके ऊपर ट्वेंटी के ऊपर सर्कल कर देंगे, ओके। थर्ड वाला क्वेश्चन सी वाला देखो, इसमें आपको ग्रेटर देन लेस देन के साइन लगाने और या इक्वल उसके हिसाब से आपको साइन लगाना है। ओके, पहला वाला क्वेश्चन है फिफ्टी एट जो है एटी टू से क्या है? फिफ्टी एट एटी टू से क्या है? तो स्मॉलर है, स्मॉलर है ना, तो हमने स्मॉलर का चिन्ह फिफ्टी एट स्मॉलर है एटी टू से। ओके, या तो ये ध्यान रखो जो ये दिया गया है, साइन दिया गया है, इसका जो खुला हुआ मुंह है वो हमेशा बड़ी संख्या की साइड ही होता है। तो इसका मतलब ये फिफ्टी एट यहाँ पे क्या है, स्मॉलर है एटी टू, तो यानी एटी टू की साइड क्या है, खुला हुआ फेस है इसका। ओके, तो ये ध्यान रखो, या तो कंफ्यूज नहीं होना। सेकंड क्वेश्चन है फोर्टीन और सिक्सटीन दिया गया है, तो कौन सी संख्या, फोर्टीन क्या है, सिक्सटीन से स्मॉलर है, तो आप हमने स्मॉलर वाला साइन लगा दिया है इसमें। थर्ड वाला क्वेश्चन देखो, इलेवन जो है नाइनटीन से स्मॉलर है, तो हमने स्मॉलर वाला साइन लगा दिया है इसके अंदर। ओके, फोर्थ वाला है ट्वेंटी फाइव जो है फोर्टी से स्मॉलर है ये भी, तो हमने स्मॉलर वाला साइन लगा दिया। फाइव वाला देखो, सिक्सटी जो है नाइन्टी से स्मॉलर है, तो इसमें भी हमने स्मॉलर वाला साइन लगा दिया है। सिक्स्थ वाला देखो, फोर्टी फाइव जो है थर्टी वन से ग्रेटेस्ट है, है ना, ग्रेटर है, बड़ा है, तो हमने फोर्टी फाइव में ग्रेटर वाला साइन लगा दिया है। आगे सेवन्थ वाला देखो, एटी और उधर से उधर क्या दिया गया है, सिक्सटी प्लस ट्वेंटी, तो सिक्सटी और ट्वेंटी को हम प्लस करेंगे तो हमको क्या प्राप्त होगा, एटी। तो यानी दोनों साइड क्या है, एटी है, तो दोनों ही क्या है, इक्वल है, बराबर है, तो हमने इक्वल वाला साइन लगा दिया है इसके अंदर। एट वाले क्वेश्चन में देखो, ट्वेंटी प्लस फोर्टी यानी कि कितने हो गए, सिक्सटी, सिक्सटी हो गए, तो सिक्सटी और उधर क्या है अपने पास, सेवेंटी है, तो यहाँ पे सिक्सटी क्या है, स्मॉलर है सेवेंटी से, तो हमने स्मॉलर वाला साइन लगा दिया। नाइन्थ वाला में फिफ्टी जो है, आगे उधर से दूसरी साइड क्या दिया गया है, कौन से नंबर दिए गए हैं, फोर्टी प्लस फिफ्टी दिया गया है, यानी कि नाइन्टी, और इस साइड क्या दिया हुआ है, फिफ्टी, तो नाइन्टी क्या है, फिफ्टी से बड़े हैं, तो यानी फिफ्टी क्या है, स्मॉलर है नाइन्टी से, तो हमने स्मॉलर वाला साइन लगा दिया, स्मॉलेस्ट वाला साइन लगा देंगे इसके अंदर। ओके, आगे डी वाला देखो question, arrange the following numbers in ascending order में आपको करना है। इसमें एसेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है छोटे से बड़ा, यानी स्मॉलर से ग्रेटर। ओके, तो इसमें स्मॉलर नंबर से चलेंगे हम, छोटे से बड़े की साइड चलेंगे। पहला वाला क्वेश्चन देखो क्या क्या दिया गया है, twenty six, thirty two, sixty two और थर्टीन और फोर्टी। तो सबसे स्मॉलर नंबर कौन सा है इसमें, थर्टीन, तो हम पहले क्या लिख देंगे, थर्टीन, उसके बाद कौन सा नंबर है, ट्वेंटी सिक्स, तो हम ट्वेंटी सिक्स लिख देंगे, उसके बाद थर्टी टू, थर्टी टू, उसके बाद फोर्टी और ये सिक्सटी टू लास्ट में। ओके, सेकेंड नंबर देखो twenty eight, eighty two, forty two, ninety nine, ninety five दिया गया है। तो हम पहला क्या है इसमें सबसे स्मॉलर नंबर कौन सा है, ट्वेंटी एट, उसके बाद फोर्टी टू, उसके बाद एटी टू, फिर इसके बाद नाइन्टी फाइव और फिर उसके बाद नाइन्टी नाइन हो।
थर्ड वाला क्वेश्चन देखो आप, क्या दिया गया है? Seventy seven, sixty five, sixty six, fifty five, thirty two, forty four. और इसमें स्मॉलर नंबर कौन सी है? सबसे छोटी संख्या कौन सी है? थर्टी टू। तो हम सबसे पहले थर्टी टू लिख देंगे, उसके बाद फोर्टी फोर, उसके बाद फिफ्टी फाइव, उसके बाद सिक्सटी सिक्स, उसके बाद सेवेंटी सेवन। ओके, अब आगे देखो, arrange the following numbers in descending order. अब हमको डिसेंडिंग ऑर्डर में ये नंबर्स लिखने हैं। तो डिसेंडिंग ऑर्डर का मतलब क्या होता है? बड़े से छोटे की साइड, यानी कि ग्रेटेस्ट से स्मॉलर। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? पहले वाले क्वेश्चन में देखो thirty, ten, nine, fifty, nineteen. तो यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? फिफ्टी। हम सबसे पहले फिफ्टी लिख देंगे, उसके बाद थर्टी, उसके बाद नाइनटीन, उसके बाद टेन और फिर लास्ट में नाइन। सेकेंड क्वेश्चन में देखो nineteen, twenty one, sixty, forty, twenty two. तो अब इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा है इसमें? सिक्सटी। तो हमने सिक्सटी लिख दिया, उसके बाद फोर्टी, उसके बाद ट्वेंटी टू, उसके बाद ट्वेंटी वन और उसके बाद नाइनटीन। थर्ड क्वेश्चन देखो forty four, ninety six, twenty nine, seventy nine, seventy three. तो सबसे इसमें ग्रेटेस्ट नंबर कौन सा है? नाइन्टी सिक्स। तो हमने पहले सबसे पहले नाइन्टी सिक्स लिख दिया, उसके बाद सेवेंटी नाइन, उसके बाद सेवेंटी थ्री और उसके बाद फोर्टी फोर और उसके बाद सबसे लास्ट में ट्वेंटी नाइन। ओके, आगे एक्सरसाइज और सोल्व करने जा रहे हैं हम।